हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? फ्रेंड्स, मैं आज आपके समक्ष इनकम टैक्स के अंडर सर्वे टॉपिक लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, ये वो टॉपिक है जिसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि अरे हमारे ऊपर तो रेड हो गई है, जबकि फ्रेंड्स हो सकता है वो सर्वे है आपके ऊपर। तो मैं आप, आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि सर्वे क्या होता है और ये सर्च एंड सीजर से कैसे डिफरेंट है, जिससे कि आप प्रैक्टिकल लाइफ में अगर आपके बिजनेस प्रीमाइसिस पे कोई आता है इनकम टैक्स से, तो आप घबराएं ना कि आपके ऊपर रेड हो गई है या किस लिए ये लोग आए हैं। फ्रेंड्स, इनकम टैक्स का एक सेक्शन है, सेक्शन 133 कैपिटल ए, जो पावर देता है INCOME TAX AUTHORITY को कि किसी भी बिजनेस प्रीमाइसिस में आप एंटर कर सकते हैं और वहाँ पर सर्वे कंडक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सर्वे में होता क्या है कि आपके बिजनेस प्रीमाइसिस पर तीन चार लोग भी हो सकते हैं, दो लोग भी हो सकते हैं, INCOME TAX AUTHORITY से आएंगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आएंगे और आते ही आपके यहाँ पर चेकिंग स्टार्ट कर देंगे। तो कभी-कभी आपको लग सकता है कि वो सर्च, सर्च हो गई है और हमारे यहाँ पर रेड पड़ गई है, लेकिन फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। आप उनसे पूछ सकते हैं कि आपका पर्पज़ क्या है, आप उनसे नोटिस ले सकते हैं कि आप आए हैं कौन से सेक्शन के अंडर आए हैं, तो आपको बताएंगे कि हम सेक्शन 133 कैपिटल ए के अंडर आए हैं। इस सेक्शन में करते क्या है फ्रेंड्स, आकर वो, वो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करते हैं। आपका जो कैश है, कैश इन हैंड जो बिजनेस प्रीमाइसिस पे होगा, या स्टॉक, वो आपकी बुक्स में कितना स्टॉक आ रहा है उससे मैच कर कर देखेंगे। बेसिकली वो कैश और आपके स्टॉक पर फोकस रखते हैं। वो आपकी बुक्स, बुक्स ऑफ अकाउंट से चेक करते हैं कि आपने प्रॉपर दिखाया हुआ है, नहीं दिखाया हुआ, और कहीं गैप होता है तो आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट सीज भी कर सकते हैं, लेकर जा सकते हैं, इम्पाउंड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये सर्वे रिलीजियस ट्रस्ट पर नहीं हो सकता, चैरिटेबल ट्रस्ट पर यह सर्वे हो सकता है। और फ्रेंड्स, ये जो सर्वे होगा ये आपके बिजनेस प्रीमाइसिस पर होगा, आफ्टर सनराइज और बिफोर सनसेट ये सर्वे आपके ऑफिस में होगा। और फ्रेंड्स, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप लोग कहते हैं कि ये तो बुक्स ऑफ अकाउंट हमारे घर पर रखी हुई है, तो ये फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी से-, अ, टू थाउजेंड सेवनटीन ने इसको कवर किया। अब सर्वे आपके घर पर भी हो सकता है जहाँ पर बुक्स ऑफ अकाउंट रखी हुई हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़, जब भी कोई अथॉरिटी से, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आपके पास बंदे आते हैं, पर्सन आता है, तो घबराने की कोई बात नहीं है।
आप उनसे पूछिए और देखिए कि कहीं सर्वे तो नहीं है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आया होगा कि सर्वे होता क्या है और कैसे ऑपरेट होता है। Thank you very much.